उजास। उजास एक प्रवेशिका पुस्तक है, जिसका निर्माण राष्ट्रीय Saaksharta केंद्र प्रकोष्ठ C N C L N C E R T द्वारा किया गया है और इसका ध्वनि रूपांतरण केंद्रीय शैक्षिक प्रौद्योगिकी संस्थान सी आई ई टी द्वारा किया गया है। ये प्रवेशिका पुस्तक पंद्रह वर्ष या उससे अधिक आयु के असाक्षर लोगों को साक्षर करने के लिए बनाई गई है। इसमें बुनियादी Saaksharta, भाषा, संख्या ज्ञान और महत्वपूर्ण जीवन कौशल, क्रिटिकल लाइफ स्किल्स विषयों को सम्मिलित किया गया है। उजास प्रवेशिका भाग चार, पृष्ठ दो सौ अट्ठासी, अध्याय तेरह, Dizital Saaksharta. हम सीखेंगे dizital anko ki pahchaan evam likhna, chitra में pradarshit aakdon की समझ, Mobile Phone से संबंधित dainik jeevan की samasya halnkarna. शीर्षक है Ab raah hui aasan. महिपाल जामनगर रहता है। वह खेती करता है। उसके पास करीब आठ दशमलव दो एकड़ जमीन है। उसके तीन बच्चे हैं, एक बेटा और दो बेटियां। तीनों बच्चे स्कूल में पढ़ते हैं। महिपाल केवल छठी कक्षा तक पढ़ा है। वह चाहता है कि उसके बच्चे खूब पढ़ें। उसने उनकी पढ़ाई के लिए लोन लेकर एक Mobile भी खरीदा। बच्चों को पालने के लिए महिपाल और उसकी पत्नी बहुत मेहनत करते हैं। उन्होंने पिछले खरीफ में धान की खेती की और रबी में मकई की। महिपाल ने खेती शुरू करने के लिए पूरी योजना बनाई थी कि कितने पैसे चाहिए होंगे। इस पृष्ठ पर दाईं ओर नीचे की तरफ महिपाल का chitra दिया गया है, जो अपने Mobile से योजना बना रहा है कि कैसे वो कृषि बीमा करेगा।
उसके पास इतने पैसे हैं कि वो कृषि बीमा योजना में खर्च कर सके। इसलिए वो अपनी गुल्लक की हिसाब किताब भी कर रहा है। यहाँ पर एक गुल्लक बनी हुई है, जिसके बाहर कुछ रुपए और कुछ सिक्के रखे हैं और कुछ सिक्के उसके अंदर भी जा रहे हैं। महिपाल आपदा प्रबंधन के बारे में भी योजना बना रहा है। साथ ही वो सोच रहा है कि हल जोतने के लिए उसे कितने रुपए पैसों की ज़रूरत होगी और और आखिर में अच्छी फ़सल पैदा हो, इसके लिए अच्छी खाद और अच्छे बीज भी चाहिए उसे। पृष्ठ दो सौ नवासी। जैसे मक्के के बीज खरीदना, खेत के लिए खाद, यूरिया आदि, उसे सिंचाई के लिए बार-बार पंप किराए पर लेने के लिए भी पैसे चाहिए थे। उसे दो मजदूरों को भी काम पर रखना था। महिपाल ने एक बजट बनाया। उसके पास इन सब के लिए उतने पैसे नहीं हैं जितनी ज़रूरत है। महिपाल और उसकी पत्नी ने फैसला किया कि वे अपनी पिछले साल की बचत को इसमें लगा देंगे और बची हुई रकम के लिए ग्रामीण बैंक से लोन ले लेंगे। इस पृष्ठ पर दो चित्र हैं। सबसे ऊपर दाईं ओर लिखा है, स्रोत H T T P S colon double slash play dot Google dot com slash store slash apps slash details question mark I D is equal to in dot farm guide dot farmer app dot central ampersand H L is equal to E N underscore I N बड़े अक्षरों में कैपिटल में ampersand G L is equal to U S बड़े अक्षरों में कैपिटल में। इस पृष्ठ पर नीचे एक किसान का चित्र है जिसके हाथ में हसिया है। ऊपर बाईं ओर लिखा है एम किसान। एम अक्षर के ऊपर बाईं ओर एक Mobile का चित्र भी बना है।
स्रोत है H T T P S colon double slash M Kisan dot G O V dot I N slash. पृष्ठ दो सौ नब्बे। महिपाल इतने पैसे लगाने में डर रहा था, क्योंकि उसे बच्चों की पढ़ाई और घर खर्च के साथ Mobile का लोन भी चुकाना था। महिपाल बहुत समझदार है। उसने Mobile का इस्तेमाल बच्चों की पढ़ाई के लिए भी किया। साथ ही Mobile की मदद से भारत सरकार की नई कृषि पद्धतियाँ और योजनाओं के बारे में जाना। इसके लिए उसने ई चौपाल, Dizital मंडी इंडिया, एम किसान आदि ऐप भी Mobile में डाउनलोड किए। रोज शाम को महिपाल और उसके बच्चे Mobile खोल लेते। वे देखते कि स्थानीय प्रशासन द्वारा दी जा रही सहायता से वे अपनी खेती में कैसे सुधार कर सकते हैं। महिपाल एम किसान ऐप से जुड़ गया। यहाँ पर मौसम, बीज और खाद के दाम, अपेक्षित बिक्री मूल्य आदि से जुड़ी सलाह और सूचना मिलती रहती है। इस पृष्ठ पर मध्य भाग में एक चित्र है जिसमें लिखा है जिसमें लिखा है ई चौपाल किसानों के हित में, किसानों का अपना। और ऊपर दाईं ओर एक किसान पगड़ी पहने भी है। स्रोत है H T T P S colon double slash play dot Google dot com slash store slash apps slash details question mark I D is equal to com dot I T C infotech dot e Chaupal ampersand H L is equal to Z U ampersand G L is equal to U S in capitals, U S बड़े अक्षरों में। पृष्ठ दो सौ इक्यानवे। इससे उसने हिसाब लगाया कि ये सब खरीदने में उसे कितना खर्च करना चाहिए। अब महिपाल घर बैठे ही Mobile से सारी जानकारी ले लेता था। मौसम की अनियमितता को देखते हुए महिपाल ने क्रॉप इंश्योरेंस Mobile एप्लीकेशन पर भी पंजीकरण कर दिया, जिससे उसे कम से कम कीमत पर अपनी फसल का बीमा करने में सहायता मिली।
किसी भी स्थिति में फसल खराब होने पर उसे अधिकांश पैसा वापस मिल जाएगा। अन्य किसानों से बात करनी और नए विचारों को जानने के लिए वह ई चौपाल पर भी जुड़ा। एक दिन वह सिंचाई के लिए पंप किराए पर लेने ही वाला था कि उसे एम किसान ऐप से पता चला कि अगले हफ्ते भारी बारिश होने वाली है। इस जानकारी से उसने पंप किराए पर नहीं लिया और अपनी समझदारी से पैसों की बचत भी की। कटाई के समय Mobile पर एक अलर्ट आया कि अगले कुछ दिनों में जिले में चक्रवात आ सकता है। इससे पहले कि फसल आंधी और बारिश से खराब होती, महिपाल ने और मजदूर किराए पर लगाकर अपनी फसल की कटाई कर ली। महिपाल ने अपनी फसल को बचाने और इस मौसम की अच्छी पैदावार के लिए बहुत समझदारी से फैसले लिए। यह सब Mobile पर मौजूद ऐप की मदद से हुआ, जहां वह जानकारों और स्थानीय अधिकारियों से सलाह लेता था। Mobile की मदद से बच्चों ने अच्छे से पढ़ाई भी की। साथ ही महिपाल ने इस साल अच्छी फसल से अच्छी कमाई भी की। उसने Mobile का लोन भी चुकाया और कुछ पैसा बच्चों की आगे की पढ़ाई के लिए बैंक में भी जमा किया। पृष्ठ दो सौ बानवे। बातचीत के लिए। प्रश्न एक, महिपाल ने रबी में कौन सी फसल बोई? कौन सी फसल बोई? प्रश्न दो, महिपाल को बीज और खाद की उचित कीमत के बारे में कैसे पता चला? प्रश्न तीन, क्या महिपाल ने बरसात से पहले सिंचाई पंप किराए पर न लेकर गलती की? प्रश्न चार, महिपाल को जानकारों से मौसम, बिक्री व खरीद मूल्य आदि की जानकारी कैसे मिलती थी? प्रश्न पाँच, दो ऐप के नाम बताइए जिनका उपयोग किसान अपनी खेती में सुधार लाने और अच्छी बेहतर फसल प्राप्त करने के लिए कर सकते हैं। यहाँ पर एक बड़ा चौकोर रिक्त स्थान दिया गया है। शिक्षक निर्देश, Dizital Saaksharta विषय पर बातचीत कीजिए। सहभागियों से Mobile के दैनिक प्रयोग पर बातचीत कीजिए। Mobile के विभिन्न प्रयोगों पर चर्चा कीजिए।
पृष्ठ दो सौ तिरानवे, अध्याय बारह, Dizital संख्याएँ। आप पैसा निकालने बैंक जाते हैं। बैंक में आपको एक टोकन दिया जाता है। आपका नंबर बारह है, जो खिड़की पर लगी मशीन में इस प्रकार दिखता है। यहीं पर Dizital फॉर्म में बारह का अंक भी दाईं ओर लिखा है। रेलवे स्टेशन पर रेलगाड़ी संख्या, प्लेटफॉर्म नंबर देखने के लिए भी ऐसे ही अंकों का इस्तेमाल किया जाता है। यहाँ तीन सूचियाँ बनी हैं। पहली पहली का शीर्षक है गाड़ी संख्या, दूसरी का शीर्षक है गाड़ी का नाम और तीसरी का शीर्षक है प्लेटफॉर्म नंबर। गाड़ी संख्या के नीचे लिखा है एक दो तीन नौ आठ। गाड़ी का नाम है महाबोधि एक्सप्रेस, जो कि प्लेटफॉर्म नंबर आठ पर खड़ी है। फिर लिखा है एक दो चार दो नौ। गाड़ी का नाम है राजधानी एक्सप्रेस, जो कि पाँच नंबर के प्लेटफॉर्म पर खड़ी है। ये सारे अंक या नंबर Dizital रूप में लिखे हुए हैं। इसी तरह के अंक मंडी में भाव देखने, तापमान देखने, मेट्रो स्टेशन आदि पर स्क्रीन पर डिस्प्ले होते हैं। आपके कैलकुलेटर की स्क्रीन पर भी इसी तरह के अंक होते हैं। इसी तरह के अंक होते हैं। अंकों की बनावट को पहचानना आपके लिए जरूरी है। यहाँ लिखे हैं अंक शून्य, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। स्क्रीन पर इसी बनावट के अंक डिस्प्ले होते हैं। यदि आपका टोकन नंबर 123 है तो बताइए वह स्क्रीन पर किस तरह डिस्प्ले होगा? बराबर में बराबर में दिए गए रिक्त स्थान में लिखिए। शिक्षक निर्देश, सहभागियों की पहचान Dizital अंकों से कराएँ। उन्हें ऐसे अवसर दिए जाएँ जिसमें dizital अंकों का पढ़ना एवं likhna शामिल हो। पृष्ठ दो सौ चौरानवे।
आप अपनी फसलों की पैदावार की तुलना दूसरों से करते हैं या अपनी गेहूं की पैदावार की तुलना पिछले वर्ष की पैदावार से करते हैं, तो ऐसी तुलना करने के लिए चित्र बहुत उपयोगी होते हैं। गीता, अरे वाह, मेरे पास एक बोरी गेहूं ज्यादा है। देखकर ही गीता को कैसे पता लगा? यहाँ पर एक तरफ गीता की छह बोरी गेहूं रखी हैं और उसके बराबर में मैरी की पांच बोरी गेहूं रखी हैं। गीता को पता करना था कि किस दल की सरकार बनने वाली है। गीता टीवी पर चुनावी नतीजों से जुड़ी खबरें देख रही है। जिस दिन चुनाव के नतीजे आते हैं तो टीवी पर इस तरह के चित्र बने होते हैं, जिससे यह समझना आसान हो जाता है कि कौन से दल को ज्यादा सीटें मिली हैं। यहाँ इस पृष्ठ के मध्य में एक गोल चित्र है। गोल चित्र में सबसे ज्यादा भाग दल क का है, जो कि पीले रंग में दर्शाया गया है। उससे कम भाग दल ख का है, जिसे हल्के स्लेटी रंग से दर्शाया गया है, और सबसे कम भाग है दल ग का, जो गहरे स्लेटी रंग से अंकित है। अब इस चित्र को समझकर बताइए, सबसे ज्यादा सीटें कौन से दल को मिली हैं? सबसे कम सीटें कौन से दल को मिली हैं? पृष्ठ दो सौ पिचानवे। इसी तरह हम अपने आसपास देखकर भी अन्य जानकारियां इकट्ठी करते रहते हैं। गीता ने अपने खेत में फलों के भी पेड़ लगाए हैं। यहाँ पर एक चौकोर का चित्र बना है। यहाँ पर एक चौकोर बना है, जिसके आधे भाग में आम के पेड़ लगे हैं और इस भाग को संतरी रंग से दर्शाया गया है। बाकी के आधे भाग को दो और भागों में बांटकर अमरूद के पेड़ को हरे रंग से और नींबू के पेड़ों को पीले रंग से दर्शाया गया है। अब इस चित्र को समझकर बताओ कि आम के पेड़ खेत के रिक्त स्थान भाग में लगे हैं। अमरूद के पेड़ खेत के रिक्त स्थान भाग में लगे हैं। नींबू के पेड़ खेत के रिक्त स्थान भाग में लगे हैं।
गीता टीवी पर 2020 क्रिकेट मैच देख रही है। अंतिम छह ओवरों में बने रनों की संख्या को चित्र में दर्शाया गया है। इस बार ग्राफ में बाहर की ओर लिखा है रनों की संख्या और नीचे दाईं ओर लिखे हैं ओवर, जिन्हें छह ओवरों से विभाजित किया गया है। निचले भाग में लिखा है ओवर, जिन्हें छह ओवरों से विभाजित किया गया है। पंद्रहवें ओवर का ग्राफ हल्के पीले रंग में है और उसके ऊपर आठ अंक लिखा है। सोलहवें सोलहवें ओवर का ग्राफ हल्के नीले रंग में है और उसके ऊपर लिखा है अंक दस। सत्रहवें ओवर का ग्राफ हल्के पीले रंग में है, ऊपर छह का अंक दर्शित है। अठारहवें ओवर का ग्राफ हल्के नीले रंग में दर्शाया गया है, जिसके ऊपर छह का अंक लिखा है। उन्नीसवें ओवर का ग्राफ हल्के पीले रंग में है और ऊपर लिखा है अंक चौदह। बीसवें ओवर का ग्राफ हल्के नीले रंग में है, सबसे ऊपर लिखा है अंक सोलह। अब इस चित्र को समझकर बताइए। प्रश्न एक, सबसे ज्यादा रन किस ओवर में बने हैं और आपको ऐसा क्यों लगता है? प्रश्न दो, किस ओवर में सबसे कम रन बने हैं? प्रश्न तीन, दस रन किस ओवर में बने हैं? प्रश्न चार, पंद्रहवें ओवर में कितने रन बने हैं? पृष्ठ दो सौ छियानवे। मैच देखने के बाद गीता अपने Mobile में रिचार्ज कराने एक दुकान पर गई। उसे यहाँ दिए गए प्लान में से एक प्लान चुनना था। यहाँ दिए गए प्लान में उनकी कीमत और उनकी वैधता दी गई है। प्लान है रुपए एक सौ पचपन, जिसकी वैधता चौबीस दिन है। दूसरा प्लान है रुपए एक सौ उनासी, जिसकी वैधता अट्ठाईस दिन की है। तीसरा प्लान है रुपए चार सौ उनासी, रुपए चार सौ उनासी, जिसकी वैधता है छप्पन दिन।
क, कौन सा रिचार्ज गीता के लिए फायदेमंद रहेगा? ख, अगर गीता ने रुपए एक सौ उनासी का रिचार्ज कराया और उसने दुकानदार को पाँच सौ रुपए का नोट दिया तो उसे कितने रुपए वापस मिलेंगे? ग, गीता ने रिचार्ज 18 मार्च को करवाया और उस प्लान की वैधता 28 दिन थी, तो उसे अगला रिचार्ज कब करवाना होगा? यहाँ पर मार्च और अप्रैल महीने की तिथियाँ दी हुई हैं। तिथियों को क्रमवार रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार और शनिवार के नीचे लगाया गया है। आपको बताना है कि गीता को अगला रिचार्ज कब करवाना है जिससे उसका पहले का 18 मार्च, जिससे उसकी 28 दिन की वैधता की सार्थकता बने। पृष्ठ दो सौ सत्तानवे। Mobile की दुनिया। निशा ने बाबा के बैंक खाते को Mobile नंबर से जोड़ दिया था। उसने बाबा को फोन पर Mobile से बिजली का बिल जमा करना, फोन रिचार्ज करना सिखा दिया था। सभी तरह के बिल बाबा फोन से जमा करते। पैसा उनके खाते से ट्रांसफर हो जाता था। इससे बाबा का दफ्तरों और दुकानों पर आने जाने का झंझट खत्म हो गया था। छुट्टियों के बाद निशा शहर चली गई। वह वहां पढ़ाई कर रही थी। कभी-कभी वह अपने कॉलेज के फोटो और कभी वीडियो भी भेजती। बाबा उसकी भेजी चीज को उत्सुकता से देखते। व्हाट्सएप पर संदेश लिखकर अपनी राय बताते। पत्रों की जगह अब बाबा उसे ईमेल किया करते थे। इससे डाक खर्च और समय दोनों की बचत होती थी। एक दिन निशा ने बाबा को वीडियो कॉल किया। बाबा ने उसे बताया, अब मैं यूट्यूब पर लोकगीत सुनकर ही सोता हूँ। तुझे एक और बात बताऊं, सारे खबरिया चैनल भी यूट्यूब पर दिख जाते हैं। इस पृष्ठ पर नीचे बाईं ओर एक चित्र बना है, जो कि निशा का चित्र है। उसके हाथ में एक Mobile है।
और उस Mobile पर वो अपने बाबा से वीडियो कॉल द्वारा बातचीत कर रही है। बाबा के चित्र के ऊपर लिखा है गूगल और दाईं ओर लिखा है ई बुक बाईं ओर लिखा है न्यूज़, पृष्ठ दो सौ अट्ठानवे। निशा ने कहा, वाह बाबा, आप तो हाई टेक हो गए। अच्छी बात है। अच्छा बाबा, एक बात तो बताओ, कभी किसी ने आपसे आपके एटीएम कार्ड का नंबर तो नहीं पूछा? बाबा बोले, अरे हाँ, पूछा था एक दिन, पर मैंने नहीं बताया। फिर वह एटीएम का पिन भी पूछता और मेरे खाते से सारे पैसे चले जाते। मैं धोखे में नहीं आया। निशा बोली अच्छा किया बाबा, अब तो आप साइबर ठगों से बचना भी सीख गए। शहर में कहीं आना जाना हो तो कैब या मोटरसाइकिल बुक कर लिया करना। जरूरी किताब मंगानी हो तो आजकल Mobile से ही ऑर्डर हो जाती है। कई ऐप चल गए हैं। गूगल पर सर्च करेगी तो सब मिल जाएगा। ई लाइब्रेरी पर भी किताबें खोजकर पढ़ी जा सकती हैं। बाबा ने सीख देते हुए बड़ी खुशी महसूस की। बाबा तो Mobile के कुछ ज्यादा ही जानकार हो गए हैं, सोचते हुए निशा मुस्कुराई। फिर निशा ने वीडियो कॉल पर ही बाबा को अपना कॉलेज दिखाया। बाबा ने भी निशा को गेहूं का खेत दिखाया, तालाब दिखाया, जिसमें अब पानी काफी कम हो गया था। वहां कुर्जा और सारस दलदली जमीन पर टहल रही थी। बाबा को लगा जैसे वे शहर में बेटी के पास ही हैं। निशा को लगा जैसे वह कुछ पल के लिए गांव के तालाबी खेतों में पहुंच गई है। प्रभात, पृष्ठ दो सौ निन्यानवे। बातचीत के लिए प्रश्न एक, निशा ने बाबा को Mobile पर क्या-क्या सिखाया? प्रश्न दो, बाबा ने निशा को Mobile के इस्तेमाल की क्या-क्या सीख दी? प्रश्न तीन, Mobile ने बाबा और निशा के बीच की दूरी कैसे मिटाई? क्या आपको भी Mobile के इस्तेमाल से अपने किसी परिचित से दूरी मिटाने जैसा दूरी मिटने जैसा अनुभव हुआ है? यदि हाँ, तो सभी के साथ साझा कीजिए। प्रश्न चार, Mobile पर साइबर ठगी की घटनाएँ सुनने में आती हैं। इससे बचने के लिए हमें क्या-क्या सावधानियाँ बरतनी चाहिए? पढ़िए, बताइए और लिखिए। यहाँ दिए गए सवालों के जवाब लिखिए। प्रश्न एक, Mobile के क्या-क्या लाभ हैं? दिए गए रिक्त स्थानों में लिखिए। प्रश्न दो, Mobile का इस्तेमाल करते समय आप किन बातों का ध्यान रखते हैं? रिक्त स्थान में भरिए। पृष्ठ 300। प्रश्न तीन, यहाँ दिए गए सवालों के लिए सही जवाब पर सही का निशान लगाइए। Mobile से किसका लेन देन किया जा सकता है? पैसों का रिक्त स्थान, संदेशों का रिक्त स्थान, तस्वीरों का रिक्त स्थान, इन तीनों का रिक्त स्थान। इन दिए गए रिक्त स्थानों में सही के निशान से चिन्हित कीजिए कि Mobile से किस किस चीज का लेन देन किया जा सकता है। आप अपने Mobile का इस्तेमाल किस किस काम के लिए करते हैं? एक सूची बनाइए और दिए गए रिक्त स्थान में लिखिए। किसी ऐसे अनुभव के बारे में बताइए जब आपको Mobile के कारण किसी काम में सुविधा हुई हो। इस संबंध में दिए गए रिक्त स्थान भरिए। पृष्ठ 301। Mobile के कुछ अन्य प्रयोग। एसएमएस से संदेश भेजा जाता है। कैलकुलेटर की मदद से हिसाब कर सकते हैं। अलार्म घड़ी सेट कर सकते हैं। कैलेंडर देख सकते हैं। स्टेप वॉक चेक कर सकते हैं, अर्थात आप कितनी दूर पैदल चलते हैं यह भी जाना जा सकता है। Mobile के जरिए ऑनलाइन पढ़ाई की जाती है। इसमें कुछ विशेष एप्लीकेशन होते हैं जिससे सीधे कक्षा में जुड़ सकते हैं, जैसे Zoom meeting, Google Meet, Microsoft Teams आदि। इन एप्लीकेशन में पहले अपने आप को पंजीकृत करना पड़ता है।
जीपीएस लोकेशन के माध्यम से सही दिशा एवं मार्ग का पता चलता है। विभिन्न प्रकार के गेम खेल सकते हैं। फेसबुक चला सकते हैं। रेडियो सुन सकते हैं। ऑडियो यानी आवाज़ रिकॉर्ड कर सकते हैं। गाने गाकर या कहानी सुनाकर वीडियो बना सकते हैं। तापमान चेक कर सकते हैं। आसपास में होटल, अस्पताल, स्कूल, रेलवे स्टेशन, पार्क आदि का पता लगा सकते हैं। पृष्ठ 302 पढ़िए और बातचीत कीजिए। यहाँ पर बारह चित्र दिए गए हैं। पहला चित्र है घड़ी का। लिखा है घड़ी, दिया गया है रिक्त स्थान। दूसरा चित्र है कैलेंडर का। लिखा है कैलेंडर, दिया गया है रिक्त स्थान। तीसरा चित्र है व्हाट्सएप का। लिखा है व्हाट्सएप, दिया गया है रिक्त स्थान। चौथा चित्र है एसएमएस का। लिखा है एसएमएस, दिया गया है रिक्त स्थान। पांचवा चित्र है कैलकुलेटर का। लिखा है कैलकुलेटर, दिया गया है रिक्त स्थान। छठा चित्र है गूगल मैप का और लिखा है गूगल मैप, दिया गया है रिक्त स्थान। सातवां चित्र है यूट्यूब का। लिखा है यूट्यूब, दिया है रिक्त स्थान। आठवां चित्र है ईमेल का। लिखा है ईमेल और दिया गया है रिक्त स्थान। नौवां चित्र है फेसबुक का। लिखा है फेसबुक और दिया गया है रिक्त स्थान। दसवां चित्र है संपर्क सूची का। लिखा है संपर्क सूची, दिया है रिक्त स्थान। ग्यारहवां चित्र दीक्षा का है। अंग्रेज़ी में लिखा है दीक्षा और हिंदी में भी दीक्षा ही लिखा है। दिया गया है रिक्त स्थान। बारहवां चित्र है टॉर्च का।
लिखा है टॉर्च। रिक्त स्थान भी दिया गया है। इनमें से आप अपने Mobile में किन-किन का उपयोग करते हैं, दिए गए रिक्त स्थान में सही के निशान को लगाकर बताइए। शिक्षक निर्देश। सहभागियों के साथ एक-एक करके दिए गए चित्रों की पहचान करवाएँ। उन चित्रों के नीचे लिखे शब्द पढ़वाएँ। उनके इस्तेमाल के बारे में बातचीत करें। हो सकता है कि कुछ सहभागी इनके इस्तेमाल और कामों से परिचित ना हों। पृष्ठ 303 जानकारी के लिए। इस पृष्ठ पर चार चित्र बने हैं जिन्हें रेखाओं द्वारा विभाजित किया गया है। सबसे ऊपर बाईं ओर के चित्र में लिखा है, साइबर सुरक्षा सुझावों पर एक पॉकेट बुक। इस पृष्ठ पर ऊपर दाईं ओर जो दूसरा चित्र बना है उस पर लिखा है सप्ताह एक, हेल्पलाइन नंबर एक नौ तीन शून्य और मध्य भाग में लिखा है मुफ्त में उपलब्ध सॉफ्टवेयर से सावधान रहें। नीचे बार कोड के साथ लिखा है शिकायत हेतु H T T P S colon double slash cyber crime dot G O V dot in. दाईं ओर के बार कोड के साथ लिखा है विद्यालय प्रणाली हेतु दिशा निर्देश। इस चित्र के निचले भाग में एक नीली पट्टी है जिसमें लिखा है और फिर लिखा है H T T P S colon double slash C I E T dot N I C dot in slash pages P H P question mark I D dot book let dash on dash cyber dot safety security ampersand in dot E N ampersand in dot E N. पृष्ठ के बाईं ओर नीचे की तरफ जो चित्र है, पृष्ठ के तीसरे चित्र पर ऊपरी भाग में एक नीली पट्टी है जिस पर लिखा है सप्ताह पाँच। दाईं ओर लिखा है हेल्पलाइन नंबर एक नौ तीन शून्य। दो चित्र बने हैं, एक महिला का और एक पुरुष का। जो महिला है वो कह रही है अपना पिन, ओटीपी, खाता विवरण कभी भी किसी अनजान व्यक्ति के साथ साझा न करें। और साथ ही एक पुरुष है जो लैपटॉप लिए बैठा है।
नीचे की तरफ़ एक नीली पट्टी है जिस पर लिखा है, इस चित्र के निचले भाग में एक नीली पट्टी है जिसमें लिखा है H T T P S colon double slash C I E T dot N I C dot in slash pages P H P question mark I D dot book let dash on dash cyber dot safety security ampersand in dot E N ampersand in dot E N. इस पृष्ठ के चौथे चित्र में ऊपरी भाग में एक नीली पट्टी है जिस पर लिखा है सप्ताह सात। दाईं ओर लिखा है हेल्पलाइन नंबर एक नौ तीन शून्य। इसके मध्य भाग में एक इंसानी खोपड़ी दिखाई गई है जिसके बीच में लिखा है पासवर्ड, जो हमसे कहना चाहता है कि पासवर्ड याद रखने के लिए आपका दिमाग सबसे अच्छी जगह है। इस चित्र के निचले भाग में एक नीली पट्टी है जिसमें लिखा है H T T P S colon double slash C I E T dot N I C dot in slash pages P H P question mark I D dot book let dash on dash cyber dot safety security ampersand in dot E N ampersand in dot E N. पृष्ठ 304। इस पृष्ठ पर चार चित्र दिए गए हैं जिन्हें रेखाओं द्वारा विभाजित किया गया है। सबसे ऊपर बाईं तरफ़ जो पहला चित्र है उस पर ऊपर की ओर एक नीली पट्टी है जिस पर लिखा है सप्ताह दस। दाईं ओर लिखा गया है हेल्पलाइन नंबर एक नौ तीन शून्य। इस चित्र के मध्य भाग में एक Mobile Phone और एक लैपटॉप है और फिर लिखा है स्पैम संदेशों से अच्छा स्पैम संदेशों में उपलब्ध लिंक को ना खोलें। इस चित्र के निचले भाग में एक नीली पट्टी है जिसमें लिखा है H T T P S colon double slash C I E T dot N I C dot in slash pages P H P question mark I D dot book let dash on dash cyber dot safety security ampersand in dot E N ampersand in dot E N. इस पृष्ठ की दाएँ ओर सबसे ऊपर जो दूसरा चित्र है, उसके ऊपरी भाग में एक नीली पट्टी है, जिस पर बाईं ओर लिखा है सप्ताह ग्यारह और दाईं ओर लिखा है हेल्पलाइन नंबर एक नौ तीन शून्य। मध्य भाग में एक आदमी है जो ये सोच रहा है कि जो उसने ऑनलाइन पढ़ा, क्या वो सही है? क्या वो भरोसेमंद है? और फिर लिखा है, आप जो कुछ भी ऑनलाइन पढ़ते हैं उन सभी पर विश्वास न करें। इस चित्र के निचले भाग में एक नीली पट्टी है जिसमें लिखा है H T T P S colon double slash C I E T dot N I C dot in slash pages P H P question mark I D dot book let dash on dash cyber dot safety security ampersand in dot E N ampersand in dot E N. इस पृष्ठ पर नीचे बाईं ओर जो तीसरा चित्र है, उस पर सबसे ऊपर एक नीली पट्टी दी गई है, जिसमें बाईं ओर लिखा है सप्ताह चौदह और दाईं ओर लिखा है हेल्पलाइन नंबर एक शून्य एक नौ तीन शून्य। मध्य भाग में एक हाथ में Mobile Phone पकड़ा हुआ दर्शाया गया है, जिसके अंदर कुछ लोगों की तस्वीरें हैं और लिखा है, व्यक्तिगत तस्वीरें ऑनलाइन साझा करने से पहले दो बार सोचें। इस चित्र के निचले भाग में एक नीली पट्टी है जिसमें लिखा है H T T P S colon double slash C I E T dot N I C dot in slash pages P H P question mark I D dot book let dash on dash cyber dot safety security ampersand in dot E N ampersand in dot E N. इसी पृष्ठ पर नीचे दाईं ओर जो चौथा चित्र दिया गया है, उस पर ऊपरी भाग में एक नीली पट्टी है, जिस पर बाईं ओर लिखा है सप्ताह 20, दाईं ओर लिखा है हेल्पलाइन नंबर एक नौ तीन शून्य और मध्य भाग में चित्र है साइबर क्राइम डिपार्टमेंट का, जिसमें एक पुरुष एक महिला से बातचीत कर रहा है और लिखा गया है, अगर आप किसी साइबर क्राइम के शिकार होते हैं तो तुरंत रिपोर्ट करें। इस चित्र के निचले भाग में एक नीली पट्टी है जिसमें लिखा है H T T P S colon double slash C I E T dot N I C dot in slash pages P H P question mark I D dot book let dash on dash cyber dot safety security ampersand in dot E N ampersand in dot E N. पृष्ठ 305। इस पृष्ठ पर चार चित्र दिए गए हैं जो दो रेखाओं से विभाजित किए गए हैं। सबसे ऊपर की तरफ बाईं ओर जो पहला चित्र है उस पर एक नीली पट्टी है। उस पर बाईं ओर लिखा है सप्ताह 24 और दाईं ओर लिखा गया है हेल्पलाइन नंबर एक नौ तीन शून्य। मध्य भाग में एक चित्र है जिसमें दो हाथों ने दो Mobile Phone अलग-अलग थामे हैं और उसे निषेध के चिन्ह द्वारा अंकित किया गया है, यानी उसे एक तिरछी रेखा से काटा गया है और लिखा है, अपने Mobile उपकरणों को कभी भी अपरिचित व्यक्तियों के साथ साझा न करें। इस चित्र के निचले भाग में एक नीली पट्टी है जिसमें लिखा है H T T P S colon double slash C I E T dot N I C dot in slash pages P H P question mark I D dot book let dash on dash cyber dot safety security ampersand in dot E N ampersand in dot E N. इसी पृष्ठ पर दाईं ओर सबसे ऊपर जो दूसरा चित्र है उस पर दी गई नीली पट्टी पर सबसे ऊपर लिखा है सप्ताह 28। पट्टी के दाईं ओर दिया गया है हेल्पलाइन नंबर एक नौ तीन शून्य।
इस चित्र के मध्य में एक लैपटॉप दर्शाया गया है, जिसके सामने एक हथौड़ा भी है और लिखा है, साइबर कानूनों से अवगत रहें और ऑनलाइन रहते हुए उनका पालन करें। इस चित्र के निचले भाग में एक नीली पट्टी है जिसमें लिखा है H T T P S colon double slash C I E T dot N I C dot in slash pages P H P question mark I D dot book let dash on dash cyber dot safety security ampersand in dot E N ampersand in dot E N. इस पृष्ठ पर नीचे बाईं ओर जो तीसरा चित्र दिया गया है, उस पर सबसे ऊपर दी गई नीली पट्टी पर लिखा है सप्ताह अड़तीस। दाईं ओर दिया गया है हेल्पलाइन नंबर एक नौ तीन शून्य। इस चित्र के मध्य भाग में एक लैपटॉप बना हुआ है जिस पे लिखा है शेयर, शेयर और फिर लिखा है इंटरनेट पर दूसरों के साथ साझा करने से पहले दो बार सोचें, उसके बाद ही साझा करें, उसके बाद ही शेयर करें। इस चित्र के निचले भाग में एक नीली पट्टी है जिसमें लिखा है H T T P S colon double slash C I E T dot N I C dot in slash pages P H P question mark I D dot book let dash on dash cyber dot safety security ampersand in dot E N ampersand in dot E N. इस पृष्ठ पर दाईं ओर निचले भाग में जो चौथा चित्र है, उस पर दी गई नीली पट्टी पर लिखा है सप्ताह तिरतालीस और दाईं तरफ दिया गया है हेल्पलाइन नंबर एक नौ तीन शून्य। इसके मध्य भाग में एक मॉनिटर है जिसके अंदर भारतीय नोट बना हुआ है और लिखा गया है आपको उपहार देने का वादा करने वाले मुफ्त ऑनलाइन ऑफर से सावधान रहना चाहिए। लॉटरी, डिस्काउंट, कंसेशन या सरप्राइज गिफ्ट से आपको ऑनलाइन हमेशा बचकर रहना चाहिए।
इस चित्र के निचले भाग में एक नीली पट्टी है जिसमें लिखा है H T T P S colon double slash C I E T dot N I C dot in slash pages P H P question mark I D dot book let dash on dash cyber dot safety security ampersand in dot E N ampersand in dot E N. शिक्षक निर्देश। दिए गए चित्रों के माध्यम से सहभागियों को साइबर सुरक्षा के बारे में जागरूक करें। सहभागियों के साथ नेटिकेट इंटरनेट शिष्टाचार के व्यवहार के बारे में बातचीत करें। इस विषय में और अधिक जानकारी के लिए दिए गए लिंक का भी प्रयोग आप कर सकते हैं। लिंक है H T T P S colon double slash C I E T dot N I C dot in slash flipbook slash two hundred dash copy बड़े अक्षरों में कैपिटल लेटर्स में dash cyber dash safety dash pocket dash book dash Hindi बड़े अक्षरों में कैपिटल लेटर्स में डैश डब्ल्यू बड़े अक्षरों में कैपिटल लेटर्स में dash three dash five inch dash X dash H capital letters में बड़े अक्षरों में dash five inch slash index dot H T M L hash page is equal to one. पृष्ठ तीन सौ छः। वर्णमाला। अ आ इ ई उ ऊ ऋ ए ऐ ओ औ क ख ग घ ङ च छ ज झ ञ ट ठ ड ढ ण ड़ ढ़ त थ द ध न प फ ब भ म य र ल व श श स ह क्ष त्र ज्ञ श्र।